तो फाइनली दोस्तों रेलवे की तरफ से भी यहाँ पर बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आ चुकी है उन लोगों के लिए जो लोग ट्रेन में ट्रेवल करना चाहते हैं या फिर करते हैं। तो कहने का मतलब है कि करेंटली जितने भी स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं तो उन सभी में आप तत्काल बुकिंग करा सकते हो और साथ में Premium Tatkal की सेवा भी स्टार्ट कर दी गई है। अगर आप करना चाहते हो तो एक बात आपको ज़रूर ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप जब भी तत्काल टिकट बुकिंग कराना चाहते हो तो आपको वहाँ पर आईडी प्रूफ अपना बताना पड़ेगा। कोई भी हो सकता है, आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर वोटर आईडी कार्ड या फिर पासपोर्ट। और अगर आप ग्रुप में ट्रैवल करना चाहते हो, जैसे कि पाँच से छः लोग एक साथ में करना चाहते हो और किसी किसी के पास भी आईडी प्रूफ नहीं है और अगर एक के पास भी आईडी प्रूफ मिल जाता है तो आपका काम वहाँ पर हो जाएगा, आप ट्रैवल कर सकते हो। तो ये टिकट बुकिंग आप अपने रेलवे काउंटर से भी कर सकते हो और ऑनलाइन अगर आप करना चाहते हो तो ऑनलाइन भी कर सकते हो, किसी एजेंट के थ्रू कर सकते हो या फिर पोस्ट ऑफिस के थ्रू कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपके पास तत्काल कंफर्म टिकट है और अगर आप उसको कैंसिल करते हो तो उसका रिफंड आपको बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपने तत्काल कंफर्म टिकट आपको मिल चुकी है और अगर आप किसी भी रीजन से वहाँ पर कैंसिल कराते हो तो जो उसका रिफंड है आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आपकी ट्रेन किसी भी प्रकार से कैंसिल हुई है या फिर कहीं पर डाइवर्ट हुई है तो उसका जो रिफंड है आपको फुल रिफंड मिलेगा।
तो दोस्तों फॉर एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पर अहमदाबाद से जबलपुर के लिए सिलेक्ट किया एक जुलाई 2020 को। तो देख लीजिए यहाँ पर नीचे की तरफ दो ट्रेनें अवेलेबल बता रहा है। और साथ में आपको देख लीजिए यहाँ पर जैसे आप कोटा पर सेलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पर जनरल के साथ साथ नीचे की तरफ तत्काल और Premium Tatkal भी अवेलेबल हो गया है। तो पहले ये नहीं था, पहले ओनली तत्काल था और लोअर बर्थ सीनियर सिटीजन था, लेडीज़ था और दिव्यांग था। लेकिन अभी अभी बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है कि तत्काल और Premium Tatkal भी यहाँ पर अवेलेबल कर दिया है। तो आप इसको तत्काल सेलेक्ट करके और अपनी टिकट यहाँ पर बुक कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।